जिस पल का सभी सनातनियों को मेरे जैसे सभी हिंदु वादियों को बेसबरी सिंतजार था वो समय और वो इस्थान मेरे सामने आचुका है और उस समय को बंते हुवे मैं अपने आखों से देख रहा हूँ और ये स्थान है श्री राम मंदिर अर्था जन्भूमी पर इस समय मैं अयुध्या में राम जी के खड़ा हूँ और मैं इस समय श्री राम जन्भूमी मंदिर पर का जो निर्माण हो रहा है उसे देखने आया हूँ और इससे जुड़ी सभी विशेस एक्स्क्लूजिव इसको कह सकते हैं सुपर एक्स्क्लूजिव ग्राउंड रिपोर्ट और ये मैं गारेंटी से कह सकता हूँ कि आप आज से पहले इस तरह के वीडियो कभी नहीं देखे होंगे तो मैं आपको एक-एक कोना, एक-एक इस्थान, एक-एक निर्माण सब कुछ बहुत अच्छे से चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे मनोबल में वृद्धी करें, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं आपको मैं एक-एक कोना जैसा कि मैंने बोला, मैं दिखाऊंगा, सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ, आरम करता हूँ, सीडियों के उपर मैंने चोखट से, आप देखिए किस प्रकार से इसका निर्माण होरा भी, यहां पर साफ सफायादी बाकी है, लेकिन जो चोखट है, वो इस तरह से है, मंदिर के जो पिलर्स हैं, वो आप देख सकते हैं, यहां पर जो मोटा कारी है, वो हो चुका है, अभी इसमें प्रतिमा का निर्माण बाकी है, जो कि हर प्रतिक जो खंबे हैं, पिलर्स हैं, इस तम्भ हैं, उस पर होना है, और आप देख सकते हैं कि यह सभी पीलर्स है इस समय मैं हूँ गरभगरी के जिस्ट बाहर और यहाँ पर जो पीलर्स बने हैं प्रवेश की यानि कि गरभगरी में जब आप प्रवेश करेंगे वो प्लर वो पत्थर ही कुछ अलग होगा क्यों कि वो पत्थर है संगे मरमर का सफेद मार्बल जिसको बोलते हैं वो मकराना के प्रतीमा बनेगी द्वारपाल आदियूं का और ये बनने के बाद अभी और सुन्दर लगने वाला है आप ये देख सकते हैं यहां पर चोटा सा अभी यहां पर कुछ बाकी हकारे चल रहा है और ये मुड्तीमा करूएऽ आदो से मुड्या रहाद पॉट利geू चलीटीटेए हैं ठादे हैं इटो ये थोग ये वगने देखफ ये विन हैны, ही शोच्षग जे अस्वरीट गवे हैं ये कि उ這邊 अट वके हैं मित्र हरुमान जी के स्वरूप में वानर जी भी आगा है निरिक्षड करना है मंदर को देखना है कि कि इस पकार से नियर मालवर आप देख सकते हैं गहन निरक्षड कर रहे हैं बैठे बैठे उपर नीचे सब देख रहे हैं कि कछ गड़वड़ तो नहीं बना रहे हैं हम लोग मित्र इस समय मैं अयोध्या में निर्माडा धीन श्री राम जन भूमी पर मंदिर के निर्माडा स्थल पर हूँ अब देख सकते हैं कि कितनी सुन्दर और भव्य नकाशी के जा रही है यहाँ पर मुझे लगता है कि कोई भी एक ऐसा दिवाल का कोना नहीं बचेगा जिस पर कि कोई नकाशी ना हो आप देख सकते हैं छट से लेकर के दिवाल पिलर्स खिड़कियां जितने भी रोशंदार हैं दर्वाजे हैं दर्वाजों के जो डिवडियां हैं द्वार के सभी कुछ पर इतनी महीन इतनी क्या होते हैं गजजिन नकाशी तराशी कारी किया जा गया है कि आपको देख के ही अंदर आते ही एक अलगी अनुभा होगा आप देख सकते हैं कि कुछ यहां बचे हुए हैं जैसे कि यह पिलर हैं पिलर पर अभी यहां पर मूर्ती का निर्माण होगा सभी पिलर्स पर यह छोड़ा गया है क्योंकि यह एकदम अंती में होगा और इसल सामने आपको वहाँ पर दिखेगा राम जन भूमी लिखा हुआ श्री राम जन भूमी उपर ही मेरे बाद शब्दों की कमी नजर आ रहे हैं क्योंकि मैं ऐसे जग़ाँ पर खड़ा हूँ जहां पर जिनकी जिस इस्थान की व्याक्या नहीं की जा सकती अर्थात मैं अभी राम जन भूमी मंदिर पर निर्माडा धिन इस थल पर हूँ और ये इस्थान है सामने आप देख सकते हैं वहाँ पर गर्वरी है ये गर्वरी के बाहर का बड़ा सा अगमंडप है सामने वहाँ पर भगवान श्री राम विराजमान होंगे मैं आपको अभी ये दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ कि कुछ ही महिनों बाद अर्थात जनवरी दोजर चौबिस में जैसे ही प्रभू श्री राम विराजमान होंगे अपने मंदिर में अपने घर में तो उस इस्थान पर क्या आप जो आएंगे कैसा होगा और उसके पहले अभी वह कैसा है यानि कि जिस समय अभी आज आप वीडियो देख रहे हैं इस समय मंदिर का निर्माण स्थल का जो अवलोकन है किस प्रकार से होगा वो मैं आपको दि खा रहा हूं आप कलपना करिए इमेजिन करिए कि यहां पर भगवान श्री राम है और उनकी प्रतीमा यहां पर इस्थापित है आप एक कलपना करिएगा आपको मुझे लगता है कि आपको दर्शन भगवान के अभी ही हो जाएंगे क्योंकि जिस प्रकार से अयोध्या जी इसकी जो कलपना है इसका जो अनुभव है आप सोच सकते हैं कि कैसा होगा आप यह देखिए मंदिर मैं आपको और क्लोस से दिखाता हूं आपको मैं थोड़ा थोड़ा गर व्याक्या करूँ इन निर्मालग पर इस थल पर जो बन रहे नकाशी है उनका तो आप देख सकते हैं कि किस पकार से सुन्दर कलश का निर्मालग किया गया है बगल में मोर बैठा है और इस कलश के ऊपर जो पूरी जो लड़ियां है आप उसे देख सकते हैं यही सेम जो डिजाइन है अकृती है वो इन दिवालों पर भी है तो जो यहां पर अस्ट कोणी है मैं आपको फिर से बता दूं कि मैं अस्ट कोणी है श्री राम जन भूमी पर निर्माला धीम श्री राम प्रभू के गर्वग्री में जो मंदर बन है उसके गर्वग्री में मैं अभी हूँ और मैं आपको यहां से एक्स्क्लूजिव ग्राउंड रिबोर्ट दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ आवश्य आप जैश्री राम तो कमेंड पीना किये जाहिएगा मत मैं आपको मित्रू बता दूँ कि मैं इस समय गर्वग्री के इदम जो पास का जो मुख्य मंदफ है मैं उसमें हूँ एक साड़ मेरे निर्ट्य मंदफ है एक साड़ में है गुड मंदफ और मैं इस समय सेंटर में हूँ और मेरे सामने है प्रभूश्री राम का मुख्य गर मित्र अग よ मैं इस समय राम मंदरन से नुए गृतर के टिकाने के परयाज ञैँ अ कि चुका है जिस साफ्य गृत्रह पर गोई एक्षार के लिए गृता है और इस समय कि सहनी प общемरत स्य जिंग डियोत क्षया और यृत्पर का रूंड जो जितने भी चीजें थे वो मैंने दिखा दिया निर्माड के जो वरतमान परिस्थिती है उसको मैंने दिखा दिया है अब मैं आपको ऊपर के ओर ले चलता हूं उपर के ओर ले जाने से पहले मैं आपको मंदिर के जो भूतल के बाहर जो परकोटे का और अन्य जो अरिज रहुआ है यंक मित्र यहाद सभी कार्य मंदिर के ग्राउंड फ्लोर पर यानि की मंदिर को छोड़के जो बाहर में हो रहा है पर कोटे यादी का निर्माण वो था मैं आपको बाकी आगे का दिखाता हूँ जैसे ही आप मुख्य श्री राम मंदिर के लिए आप आगे बढ़ेंगे और सबसे पहले जब मंदिर का दर्शन होगा तो मंदिर की सीडियों को जो नीचे की में सीडियां उसके चड़ती आपको दो पिलर सामने दिखेंगे और वो यही दो पिलर्स हैं जो की मुख्य पिलर् आपको मैं बता दो कुछ नकाशी बागे जिसमें कि है प्रतिमा का निर्माड और यह आप देख सकते हैं उसके लिए इसे छोड़ा गया है अब जब कुछ दिन बाद यह पूर्ण हो जाएगा निर्माड मंदिर का तो यहाँ पर बचे हुए जो प्रतिमाओं का निर्माड है तो वो किया जाएगा ताकि उन्हें छती निर्माड के समय होने वाले कारियों से ना हो आपको मैं बता दो कि यह सभी जो पिलर्स आप देख रहा है यह बंशी पहाड़ पूर के गुलाबी बलुवा पत्थर है यानि कि राजिस्थान से इन्हें मंगाया गया है और इन पर नकाशी की गई है और यह आप देख सकते हैं इन्हें सज्ज कर दिया गया है एक चीज किया गया है राम मंदर के नाम लेते ही इतनी जो मन में श्रद्धा है लाखों जो सनातनियों का जो गुर्बानी शहादत गई है और करूनों हिंदू एवं सनातनियों का जो आस्ता है वो छलकने लगता है और उससे देखने के लिए आखें भर आती हैं और उसे देखने में अभी आया हूँ उसी इस्थल पर जहाँ प्रभुष्री राम जी ने जन्म लिया था अर्थात अयोध्या जी के पावन नगरी के राम जन भूमी पर निर्माडा धिन राम मंदिर के इस्थल पर आया हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ पर मंदिर का निर्माडा कारी है यहाँ पर कई सारे निर्माडा कारी चलें आप यह देख सकते हैं वरांदे जो होते हैं रेलिंग उन्हें भी बनाया जा रहा है और किस प्रकार से यहाँ पर कमल पूश्प को दर्शाया गया है आप देख सकते हैं यह इसी प्रकार से अभी इधर भी बनेगा, यह चारो तरफ से इसे घेरा जाएगा मैं आपको और बता दू यदि आपको वीडियो में देखकर कि यह लग रहा होगा कि यहाँ पर अभी कारे नहीं चल ला है, सनाटा यह इतना शांती क्यों है तो मैं आपको बता दू यह दो पहर का समय है, दो पहर का लगभग देड़ से दो बज रहा है और इस समय जो श्रमिक है, यहाँ पर जो कर्मचारी है, कारे कर रहे हैं, उनके समय है, इस समय है लंच का, यह नहीं कारे करने में कोई भी किसी भी प्रकार का कस्ट्री या फिर ड प्रोध ना हो, आपको मैं बता दू केवल मंदिर का ही निर्माण नहीं हो, और मंदिर के साथ कई सारे अन्य जो सुविधाएं विच्रधालों के लिए विक्सित की जानी है, उसका भी यहाँ पर इस समय जोर शोर से निर्माण कारे चल लाए है, आप मेरे सामने इधर चीजे हैं, वहाँ पर इस समय बेस का कारे चल रहा है, इधर पर बाकी का कारे है, और इधर मुख्य राम मंदिर पीछे आपको आपको दिखाना चाहूंगा कि यह मुख्य मंदिर है, और वर्तमान समय में जो दिश्रधालों के जो आने का इस्थल है, वहाँ आप देख सकत लोग अपने आशाओं को रोके हुए हैं कि जल्दी से जल्दी शेगराती शेगर मंदिर कर निर्माण हो और वो वहाँ नहीं यहाँ पर अपने इस्ट अपने प्रभू श्री राम का दर्शन करें मित्र इस समय मैं श्री राम जन्पुमी के निर्माणा धिन राम मंदिर के प्रथम तल के छट पर खड़ा हूँ, आप देख सकते हैं, उधर से श्रधालों के लिए मुख्य प्रवेश द्वार होगा, सीडियां चलके जनता यहां आएगी, और ये मुख्य गर्वग्री के सामने का जो पहला इस्थान है, और उसके उपर मैं समय छट पर खड़ा हूँ, छट पर आप देख सकते हैं, कि सभी शिलाओं का जितना उप्योग होना था, उनको यहां पर फिट कर दिया गया है, कदुका को छोड़ करके, और आप देख सकते हैं, ये पहला है, दूसरा, तीसरा, और उसके बाद, आखरी मैं आपको मिलेगा गर्वग्र मैं आपको सभी जो एक्स्क्लूजिव ग्रिश है, वो मैं आपको दर्शाने का प्रयास करता हूँ, साथ में आप देख सकते हैं, यहां पर आधुनिक्ता के लिए, जो प्रकाश की विवस्ता है आधी के लिए, या अन्य चीजों के लिए जो है, वो पाइप आधी का भी का आधी के लिए जो रिक्वार्मेंट होती है, सीलिंग आधी पर, उसको भी पहले ही कर लिया जा रहा है, ताकि जो फाइनल टच देने से पहले उनको, उनके कारे को पूर्ण कर लिया जाए, आप देख सकते हैं, यहां पर पाइप आधी डल चुके हैं, जिनके लिए इस्पेशली किया गया पत्थरों में, और जगा जगा उन्हें निकाल कैसे रखा गया, फिर उसका मूँ ढग दिया गया टेप से, ताकि उनका दिक्कत उन्हें परशाणी ना हो, जाम ना हो, देख सकते हैं, साथ में इधर देखिया, अब तराई का कारे चलना है, मित्रों में आपको बता दो कि अयुद्या में केवल राम मंदर ही नी बन रहा है, अर्थात, राम मंदिर परिसर में राम मंदिर के साथी साथ और भी कई मंदिर बनने हैं जिसमें की निशात राज, जटाईयो और अन्य मंदिर जैसे के हनुमान जी आदी के भी मंदिर बनने हैं और उन सभी का भी कारेत तेजी से चालू होने वाला है अभी मैं आपको मंदिर एवो मंदिर के आसपास जो भी निर्माल कारे चल ला है दूर दूर तक वो मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ और आप मैं इस समय बता दूँ कि मंदिर के गर्व ग्री के उपर में जस्ट खड़ा हूँ और यहाँ पर शिलाओं को जट के लिए लगाने का कारे अलमुस्ट पूरा हो चुका है और मेरे पीछे आप देख रहे हैं हवे हमारा जो ज़ंडा है शिराम जी का प्रतीक है पताका है लहरा रहा है और यही इस्थल है जहाँ पर भगवान विराजमान होंगे और यही वो इस्थल है जहाँ पर जिसकी आस्था के लिए पांस सो वर्षों तक सनातनियों ने एक युद्ध लड़ा और अन्द दह सच की जीत हुई और पता का शाहन से लिए लागा है कई किलो मीटर दूर से ही दर्शनार्थियों को देखने के लिए और यहाँ पर आने वाले सभी श्रथालों के लिए आखों में आसु लाने का जो एक छड़ है वो दूर से ही मंदिर के शिखर पर लहराता हुआ पताका उनकी आखों में देगा तराई किसलिए हो रहा है अभी मजबूती के लिए अच्छा यही है वो इस्थान जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं जिसके लिए साढ़े चार सो से पात सो शान पर यूज़ड़ा इस दरीयों ने और इस इस्थान पर इस समय भवे पताका लहरा रहा है जो यहाँ प्रद तर्शित करता है कि संच की हार पही नहीं होती हले सेकड़ों हजारों वर्ष बीच जाएं लेकिन संच की उनर स्थापना अवश्य होती है और इसी संकल्प के साथ आयोध्या में शिराम मंदर का निर्माड हो रहा है एक्स्लूजिव ग्राउंड रिपोर्ट दिखा रहा कैसे यहां पर निर्माड कारे संचालित है क्योंकि इसकी आस्था से जुड़ा है सेकड़ों करोणों अर्वों जो हसनातनियों का विश्वास और उनकी आस्था तो इससे हम इसके साक्षी बना जाते थे और इस वज़ए से हम अभी आये हैं आयोध्या के राम जिन पुमी दिखा जातनि कारे को क्यों न दिखा दूं ताकि उन्हें अवरोध भी न हो निर्माड कारे में और आपको मैं अच्छे से सभी प्रेश से दिखा सकूं इसलिए मैं इसी समय का चेहन किया बित्रों जैसा कि आप जानते हैं कि मुख्य मंदिर का जो मुख्य पत्थरों का प्रयोग होना जिसमें कि मतलब कई प्रकार के पत्थरों का प्रयोग होना और जिसमें जो सबसे प्रमुग है वो है बंची पहाड को जिसमें कि मैक्सिमम यानि कि अधिकांश मंदिर का जो निर्माण कारे वो संपन होना है और वो आप देख सकते हैं रेड इस्टोन है जिसे कि गुलाबी बलुवा पत्थर भी कहते हैं और लेकिन जो गर्ब ग्री है उसका निर्माण सफेद मकराना मर्बल से होना है और आप देख सकते हैं यह लाल है और इधर देखिए सफेद है और यह सफेद और इसके उपर लहराता पता का यह बात की गवाही देता है कि ये मुख्य गर्वग्री है और इसके उपर सफ्रेद माकराना मर्बल को रखा गया है और इसी के नीचे भगवान श्री राम का जो प्रतीमा है उसका ये स्थापना हुना है ये श्री राम मैं आपको बता दू कि सामने वहाँ पर आपको सर्यू जी नदी जी दिख रही है सर्यू का प्रवाह दिख रहा है नदी की धारा दिख रही है और आरमभिक समय में यही कर्ष्ट आया था एक पाधा आई थी कि सर्यू की थारा मंदिर के इस इस्थल्थ के नीचे से भी एक प्राचीन थारा पाई गई थी जिसके वज़े से मंदिर की जो नीव है जो आधार है उसको पबद के रहा है कि बहुत मोटी लेयर संदह की जो चटानों की बनाई गयता थी मंदिर को हमारे एक हजार वर्षों तक प्राकरतिक किसी भी प्रकार की बाधाओं से निर्बाधा निर्बाधित किया जाए और आईसा आशंका भी नरह से है कि किसी प्रकार से प्राकरतिक बाधा से मंदिर को किसी भी प्रकार की च्छती होगी और इसके लिए मंदिर को इस प्रकार से पत्थरों से केवल पत्थरों से बनाए जा रहा है ताकि इसके जो मश्बूती है वो निरंतर ऐसे ही सदा ही बननी रहे मित्र यहाँ पर मैं आपसे एक और बात कहना चाहूँगा कि आगे से मैं आपको इसी प्रकार से आपको वीडियो पसंद आये हो तो शेर करिएगा कमेंट में जैश्री राम लिखिएगा और भगवान के भजन में लीन रहिएगा तो जैश्री राम